हेलो दियर फ्रेंड्स, वेलकम तो सोबित अगरवाल क्लास्ज आज जो टोपिक है काफी इंपोटेंट टोपिक है और रिलेटिड है फॉर्म्स ओफ ट्रामा से फॉर्म्स ओफ ड्रामा बहुत ही अच्छा हमारे एक टोपिक चल रहा है आप सभी को पता है फॉर्म्स ओफ ड्रामा और उस रिलेटिड वीडियो से पहले काफी अपलोड हो चुकी है तो वो वीडियो सब आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक में मिल जाएंगी वहाँ पर वी जाकर वीडियो जरूर देखना forms of poetry से पहले complete हो चुकी है forms of drama इसके बाद forms of drama में एक lecture और डलेगा फिर ये complete हो जाएगा फिर इसके बाद हम forms of prose पर चलेगे उसमें novels पढ़ेंगे अलग-अलग तरह के तो आप आप सोभी तक गुपाल class's के साथ बने रहे हैं ये TGT PGT की special series चल रही है और यह help आपकी TGT, PGT और सभी exam जो होते हैं चाहिए वो NVS, KVS, LT grade सभी exam है इवन LT grade में तब बहुत ज़्यादा help करेगा तो इन वीडियो को आप बिना skip किये देखें अपना सारे experience अपना channel पर share करता हूँ यसा ही आपके सामने मेरा introduction है second highest रहा हूँ 2016 वाले TGT जो विज्यापन था 2019 में जिसका exam conduct हुआ था और 19th rank जो थी वो PGT में थी और TGT 2013 में भी select हुआ था वेटिंग में चलिए स्टार्ट करते हैं dramatic monologue क्या होता है इसमें कुछ हम important mcqs भी discuss करेंगे बाद में पहले full detail फिर उसके बाद में mcqs देख लेजगा dramatic monologue होता क्या है one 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 एक एक चीज़ को explain करते चलेंगे monologue का literally meaning क्या है dialogue with self अपने आप से बात करना in dramatic monologue there is only one character who expresses but who expresses out his inner feeling thoughts through a long speech dramatic monologue में एक character होता है जो अपने express करता है अपने अंतर की जो feeling होती है एक long poetic speech के द्वारा in this speech he opens out his mind and heart and soul इनी speech में यह अपना mind जो heart है वो open करता है with a presumption that nobody hears और यह इस बात को सोचता है कि उसे कोई नहीं सुन रहा होगा और hearer is passive hearer या फिर अगर सुन भी रहा है तो उसकी तरफ से कोई भी कोई passivity मतला उसकी तरफ से कोई activity ना हो और वो नहीं उन अंसर उन बातों का अंसर दे सामने से जवाब ना दे वो होता है और psychological analysis इसका जो एम होता है character study के साथ psychological जो analysis character का करना चाहता है इस dramatic monologue के माध्यम से और जो speaker on the stage जो speaker जो होता है अकेला बोलने वाला जो stage पर जो व्यक्ति होता है उसके जो अंदर में जो चल रहा है mentally जो उसकी बाते उसके अंदर चल रही है वो बताता है inner most feeling वो share करता है देखे वीडियो आपको अच्छे लग रही है तो like जरूर करें अपने friends के साथ जरूर शेर करें और चैनल को subscribe जरूर करें the person who speak is made to reveal himself and the motive that impale him at some crisis in his life देखे दो person होता है जो बोलता है उसे कहा जाता है या उसे expect किया जाता है कि वो reveal करें परकट करें और motive reveal himself वो अपने आपको परकट करें and motive that impale him at some crisis और जो उसे कभी जिन्दगी में किसी crisis में जो भी परिसानी हुई हो वो सब चीज़े वो share करें he may speak in self justification वो self justification में भी बोल सकता है and in mood of detached self explanation या फिर detachment अलगाववाद भी उसके अंदर हो सकता है और वो अपने खुद की भी explanation जो है कर सकता है उसका mood contented भी हो सकता है resigned भी हो सकता है impenitent भी हो सकता है पश्चताप भी उसके अंदर हो सकता है remorseful उसके अंदर पश्चताप की भावना भी हो सकती है जो character होता है वो अलग-अलग जो अपने भाव होते हैं अंदर के वो detachment भी उसके अंदर हो पाया जा सकता है, content भी हो सकता है, संतुष्ट भी हो सकता है, resign भी हो सकता है, वो remorseful पच्टत आप से भरा हुआ भी हो सकता है, and the author is, जो author होता है, is intent on showing us inner man, जो author होता है, जो लिखने वाला होता है, वो उस व्यक्ति के अंदर की जो आत्मा होती है, inner man जो होता है, वो उसे हमें dramatic monologue के माद्दे हम से बताना चाहता है, Seren Spari ने इसकी बहुत ही अच्छी एक famous definition दी है, the poet takes a character, psychic about, poetic character को लेता है, और उसे हिलाता है, उसे हिलाता है, dissecting, dissecting, or try to dissect, dissecting होता है, सोध करना, वो experiment करता है उस character के साथ, its soul, analyze its constituents, folding or unfolding it, to get different light and aspect, देखें, जो character होता है, poet क्या चाहता है उस characters को, वो एक तरिके से character को शोध के रूप में हमारे सामने परकट करता है, वो folding or unfolding it, to get different light and aspect, और वो उसके माध्यम से, folding, unfolding माध्यम से, different lights है या aspect है उसकी, वो हमें show करता है, but never sum up, or giving her whole, लेकिन वो कभी भी जो poet होता है, वो पूरी की पूरी जो बात है, उस character के बारे, वो हमें कभी नहीं दिखाना चाहता, वो हमें experimental एक व्यक्ति, जो character जो दिखाता है, poet या author, उस व्यक्ति को experimental रूप से, उसे use करता है, उसके innermost feeling हमारे सामने दिखाता है, the dramatic monologue is part drama and part poetry, एक्जाम मैंने लगे, which form of drama is part drama and part poetry, it is dramatic monologue, it is a speech in the poetic medium, with dominant dramatic note, इसमें यह speech होती है, poetic medium में होती है, और जो dominant dramatic note, और इसमें आपको dramatic note मिलेगा, प्लस आपको poetic medium भी मिलेगा, since it is a speech with someone to hear it ये एक यसी speech होती है with someone किसी व्यक्ति के साथ कि जो उसे सुने तो without any comment लेकिन कोई भी उसकी तरफ से comment ना आए give it a dramatic color ये उसे dramatic color देता है हम जे dramatic monologue में क्या होता है character बोलता तो है लेकिन वो ऐसे aspect करता है कि सामने वाला जवाब ना दे सिर्फ उसे सुने वो passive रहे सामने वाला moreover it may be possible that character may stand on the stage ऐसा भी possible होता है जो character होता है वो stage पर खड़ा रहे and eloquently deliver his speech before audience eloquently होता है आर्थपूर्ण धंग से जो अपनी speech होती है वो audience के सामने deliver करे browning tannison most important exponent of this dramatic form सबसे ज्यादा famous तो वैसे browning यी थे दूसरे नंबर पर tannison का नाम आता है browning finest poetry found in this form जो browning की robert browning की finest poetry थी वो इसी form में हमें मिलती है tannison had also has also used this form in some of most representative poem the best non-modern instant is T.S. Elliot love song of J. Alfred Profford the best modern instance है अगर किसी dramatic monologue हमारे सामने है तो Alfred Profford है देख लीजेगा कुछ important dramatic monologue alpha law tannison चुकि हमारे syllabus में भी है tannison इसलिए हमें पता होना चाहिए must read इनके dramatic monologue है कौन-कौन से आपको read करने है इनके dramatic monologue योलेसिस पर आपको mainly focus रखना है और आप थोड़ा mode भी देख सकते हैं ये तरह important नहीं है लेकिन आपको title जरूर पता होना चाहिए तो सबसे पहले उने लिखा योलेसिस mode आप monodrama जिसे कहा जाता है ये टिटोनस इनका थर्ड ये टिटोनस इनका dramatic monologue लॉक्सले हॉल रोबर्ट ब्राउनिंग के कुछ dramatic monologue भी देख लेते हैं रिंग एंड दा बुक ये इसमें ये series है 10 monologue की स्लोज स्लोज एंड मीडियम स्लोज एंड मीडियम बिशप ब्लू ग्रम बोल्यूम इसमें कहीं सारे हमें monologue मिलते है रभी बैन एजर माई लास्ट जचिस बिशफ ओर्डर हीस टॉम स्लोलुकी ओफ स्पैनिस क्लॉस्टर कैल्बिन अपोन सेट बस लास्ट राइट तुगेदर ये कैल्बिन अपोन सेट बस बहुत ही important है क्योंकि विलियम शेक्षपियर के टेंपेस सेनों ने यहापे रोबर्ट ब्राउनिंग ने रेफरेंस लिया है लास्ट राइट तुगेदर प्रोस्पाइस प्रोफेरियस लवर एविलिन हॉप फ्रा लिपी लिपी लिपॉलिपी यह सब ड्रामेटिक मॉनोलोग पूरी डेफिनेशन आपको डीटें मैंने बताई चलिए अब कुछ MCQs भी इसके डिसकस कर लेते हैं ड्रामेटिक मॉनोलोग क्या होता है ए ड्रामेटिक मॉनोलोग आपके सामने चार अप्संस है इसका जो करेक्टर होता है उसके इनर्मोस्ट फीलिंग और थोट्स हमें प्रवाइड कराई जाती है उसके ड्रामेटिक मॉनोलोग रिटन बाई टैनेशन ने कौन सा लिखा प्रॉसपाइस ब्राउनिंग ने लिखा अविलियन होब भी बिसाफ ब्रोगम अपलोजी भी अब आता है कौन सा टीटाउनस यह लिखा है एलफ़लोट थेनेशन में विच ओफ दा फॉलविंग मॉनोलोग इस रिटन बाई ब्राउनिंग एंड्रीडल सेट्रो लॉक्सले क understands भी होल मॉड्योस यह लिए लेसिश तो कौन सा जो टममितिक मांंड इन्होने लिखा है तो आपको correct answer देखिये इसमें जो correct answer है अंड्र्ड सेट्रो हैं लॉक्सले होल मॉड्योड तो इसका जो correct answer ह Walk is the author of love song-off जेई अलफर प्रफ़ार कौन है इसका सा सा कुश्चन है आपके सामने इसका ओधर है टियस इलियट फिप नंबर पर आपके सामने कुछ लाइन्स हैं जो आप देख पा रहे हैं थो वाल्ड आई सैल ट्रेवर्स नोट अफ्यू बहुत सारी चीज़े ऐसी थी जो मैंने ट्रेवल किया याद करने लाइग भी थी भूलने लाइग भी थी और दा टाइम भी कम फोर टॉकिंग यू तो यह यह लाइन्स किसकी हैं यॉ देखें कितनी अच्छी लाइन है तो इस्ट्राइब तो सीग तो फाइन नौट तो याइल्ड माइलाज्ट डशीज एविलीन होप रभी बेनेजरा यॉलेसिज यॉलेसिज की यह लाइन है बहुत ही अच्छी है उसके अंदर जो फिलिंग थी यॉलेसिज की वो कभी नही ठकता १ा वहमेशा दुनिया को खोजने की परियास में रहता है नहीं नहीं चीजे वह कर ना तो यह लाइन बहुत ही अच्छी लाइन है, किस ड्रामिटिक मॉनलोग की यह लाइन है, यह लाइन है रभी बेन एजर की यह किन की साउल ओ मासाउल किसे कहते हैं, यह कहते हैं, अपनी पतनी को, अपनी पतनी को आत्मा कहते हैं, अपनी लाइन है, इस वाइप, अलजबेफ बैट ब्राउनिग, फॉल अलाउन इन वर्ड्स, डीड्स, वाइन हो सक्सीड्स, देखे, क्या मैं अकेला ही विफल हुआ हूँ, वर्ड्स में या डीड्स में, क्या सभी व्यक्ति जो चाहते हैं वो प्राप्त कर लेते हैं, यह लाइन है यह राष्ट राइट तुगेदर, एंडिडल सेट्रो या रभी बैन एज्रा, यूलेसिस, तो कर्रेक्ट आंसर इस लाष्ट राइट तुगेदर, टेन, वो नो बट वर्ल्ड में एंड तुनाइट, दा हाइली स्ट्राइकिंग लाइन, यह बहुत ही अच्छी लाइन है, कौन जानता है कि आप ता आज ही दुनिया खत्म हो जाए, इसलिए लाष्ट राइट तुगेदर, रोबर्ट ब्राउनिंग ने लिखी अपनी बेलवज को, लाष्ट राइट के लिए वो कहता है, कि आज में ही जिये, और क्या पता है कल हो या नहो, तो इसलिए वो लाष् अलसेटर कौन था, रिनॉट पेंटर, वो वाज फ्रालिपो लेपी, इसका करेक्ट आंसर वो क्यान थे, रिनॉट आर्टिशियन, पेंटर, स्कुल्प्चर, एक्टर, तो करेक्ट आंसर पेंटर, ये भी पेंटर ही थे, विसाख, ब्रोहम, ब्रोगम, अपोलोजी, ये किस के उपर साटार था, सेंटर थी, मिसकी क्या थी, साटार, रोमन कातलिक, इसका करेक्ट आंसर है, फोर हूम, डिट ब्राउनिंग, इसका करेक्ट आंसर है, शेख्षपियर की ठेंपेस्ट, लाश्ट कुश्यन आजगा, वो वाज रभी बेनेजर, रभी बेनेजर कान थे, इ A is the correct answer, चलिए, I hope वीडियो आपने enjoy की होगी, तो जिसने चैनल को subscribe नहीं किया, चैनल को subscribe जरूर करें, और bell icon जरूर प्रेस करें, ताकि आने वाली वीडियो का notification आपको समय से मिलता रहे, thank you very much, stay tuned with Sobidagwal classes, bye bye